दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के लिए सभी अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य सामान्य अध्ययन यानी GS का प्रैक्टिस सेट, जिसमें हम परीक्षा पाठ्यक्रम के अनुरूप कुल 30 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों पाठ्यक्रम में जो टॉपिक शामिल हैं उसमें समसामयिक मुद्दे, शिक्षण एवं शोध अभियोग्यता, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, मानव एवं पर्यावरण, भारतीय इतिहास एवं भूगोल तथा भारतीय संविधान एवं अर्थव्यवस्था हैं। हम इन सभी टॉपिकों से संबंधित प्रश्नों को इस प्रैक्टिस सेट में देखेंगे। दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा के साथ साथ गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज प्रवक्ता और यूजीसी नेट के प्रथम प्रश्न पत्र के लिए भी उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट संख्या 3। दोस्तों आज के प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है, देखिए शिक्षण और शोध अभियोग्यता से संबंधित है। प्रश्न है कि स्वतंत्र परिमार्जक और आश्रित चरों के मध्य नियंत्रण द्वारा कारणात्मक संबंध स्थापित करने पर केंद्रित शोध पद्धति कहलाती है। ऑप्शन है कार्योत्तर पद्धति, सर्वेक्षण पद्धति, व्यष्टि अध्ययन पद्धति और प्रयोगात्मक पद्धति। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, प्रयोगात्मक पद्धति। दोस्तों स्वतंत्र परिमार्जक और आश्रित चरों के मध्य नियंत्रण द्वारा कारणात्मक संबंध स्थापित करने पर केंद्रित जो शोध पद्धति या रिसर्च मेथड है वो प्रयोगात्मक पद्धति कहलाती है। और कारणात्मक संबंध के अंतर्गत दो स्थितियों को संतुष्ट करना होता है। पहला ये कि ये सिद्ध करना होता है कि यदि कारण है तो उसका प्रभाव क्या है, और दूसरा ये सिद्ध करना होता है यदि कारण नहीं है तो प्रभाव भी नहीं होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, विमर्शी स्तर शिक्षण स्मृति शिक्षण से अलग होता है क्योंकि इसमें शामिल संप्रेषण की पद्धति मूलतः कैसी होती है? एक रेखीय, नीचे से ऊपर की ओर, अंतरक्रियात्मक या क्रियान्वितकारी। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, क्रियान्वितकारी। दोस्तों विमर्शी स्तर शिक्षण स्मृति स्तर शिक्षण से अलग होता है क्योंकि इसमें शामिल संप्रेषण की पद्धति मूलतः क्रियान्वितकारी या ट्रांजैक्शन होती है। अगला प्रश्न है, शोध की किस विधि में निराश्रित चर में हेर फेर तथा बाह्य चरों का नियंत्रण न तो संभव है न ही वांछनीय। ऑप्शन है आपके प्रयोगात्मक विधि, कार्योत्तर विधि, ऐतिहासिक विधि या वर्णनात्मक सर्वेक्षण विधि। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, कार्योत्तर विधि। दोस्तों शोध की जो कार्योत्तर विधि है उसमें निराश्रित चर में हेरफेर और बाह्य चरों का नियंत्रण न तो संभव है न ही वांछनीय, और इसे कार्यकरण, तुलनात्मक और घटोत्तर अनुसंधान के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें क्या है दोस्तों, इस विधि में ये माना जाता है कि किसी परिस्थिति अथवा घटना के घटित होने का कोई न कोई कारण अवश्य होता है।
अगला प्रश्न है, एक संख्यात्मक अभिक्षमता परीक्षण में पुरुष तथा महिला विद्यार्थी एक समान प्रदर्शन करते हैं, यह कथन निम्न में से किसको इंगित करता है? ऑप्शन है अनुसंधान परिकल्पना, शून्य परिकल्पना, दिशात्मक परिकल्पना या सांख्यिकी परिकल्पना। तो सही उत्तर है शून्य परिकल्पना। दोस्तों, एक संख्यात्मक अभिक्षमता परीक्षण में पुरुष और महिला विद्यार्थी एक समान प्रदर्शन करते हैं, यह कथन शून्य परिकल्पना यानी नल हाइपोथेसिस को इंगित करता है और शून्य परिकल्पना का आशय दो चरों के मूल्यों में शून्य अंतर अथवा कोई अंतर नहीं अथवा शून्य संबंध का कथन होता है। और आप जानते हैं कि इस कथन में कहा गया है कि संख्यात्मक परीक्षण में महिला और पुरुष विद्यार्थी में समान प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, तो इसका मतलब इन दोनों चरों में शून्य अंतर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आधार पर ज्यां पियाजे ने मानव विकास का संज्ञानात्मक सिद्धांत दिया है? ऑप्शन है मौलिक अनुसंधान, प्रायोगिक अनुसंधान, क्रियात्मक अनुसंधान या मूल्यात्मक अनुसंधान। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, मौलिक अनुसंधान। दोस्तों, मौलिक अनुसंधान या फंडामेंटल रिसर्च के आधार पर ज्यां पियाजे ने मानव विकास का संज्ञानात्मक सिद्धांत प्रतिपादित किया है। तो ये दोस्तों मौलिक सिद्धांत जो है विशुद्ध शोध होता है। मौलिक शोध या विशुद्ध शोध ये मौलिक सिद्धांतों और नियमों का संग्रह होता है जिनके द्वारा उद्दे-, इसका उद्देश्य ज्ञान की प्राप्ति होती है। अगला प्रश्न देखिए, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित है। एक हार्ड डिस्क ट्रैक्स में विभाजित होती है जिसमें निम्नलिखित में और उपविभाजन किया जाता है, किसमें? देखिए, क्लस्टर्स, सेक्टर्स, वेक्टर्स या हेड्स। तो सही उत्तर है सेक्टर्स। देखिए, एक हार्ड डिस्क दोस्तों ये ट्रैक्स में विभाजित होती है जिसमें सेक्टर्स में उपविभाजित किया जाता है। सेक्टर्स जो होती है ये सबसे छोटी यूनिट होती है जिसे हार्ड डिस्क के द्वारा एक्सेस किया जा सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम जो किसी प्रोग्राम को व्यक्तवार मशीनी भाषा में अनुदित करता है उसे क्या कहते हैं? तो इसको इंटरप्रेटर कहते हैं। दोस्तों, इंटरप्रेटर ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जो किसी प्रोग्राम को वक्तव्यवार मशीनी भाषा में अनुदित करता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, कंपाइलर ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो निम्नलिखित परिवर्तन करता है। ऑप्शन है आपके कैरेक्टर से बिट्स, उच्च स्तरीय भाषा से मशीनी भाषा, मशीनी भाषा से उच्च स्तरीय भाषा और वर्ड से बिट्स। तो इसमें कम, कंपाइलर जो है वो क्या करता है? दोस्तों, कंपाइलर ऐसा सॉफ्टवेयर है जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, उच्च स्तरीय भाषा प्रतीकात्मक भाषा होती है जिसमें मानव द्वारा बोली जाने वाली भाषा जैसे, अ, अंग्रेजी शब्दों को गणितीय प्रतीकों का प्रयोग किया जाता है और उच्च स्तरीय भाषाओं में दिए जाने वाले निर्देशों का कंपाइलर द्वारा मशीनी भाषा में अनुवाद किया जाता है जिससे कंप्यूटर उसे समझ सके।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए सामान्य जानकारी से संबंधित है, मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम कब रखा? तो आसान सा प्रश्न है, मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को रखा था। अमेरिका के अपोलो सेकेंड मिशन द्वारा भेजे गए तीन अंतरिक्ष यात्री नील आर्मस्ट्रांग, माइकल कोलिंस और एडविन एल्ड्रिन जूनियर शामिल थे, जिसमें से नील आर्मस्ट्रांग और एडविन एल्ड्रिन ने चंद्रतल पर अपने कदम रखे थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, मैथान, बेल पहाड़ी और तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? ऑप्शन है आपके दामोदर, बराकर, कोनार या बोकारो। तो सही उत्तर है दोस्तों मैथान, बेल पहाड़ी और तिलैया बांध ये बराकर नदी पर दामोदर नदी घाटी परियोजना के प्रथम चरण में ये बनाए गए हैं। दोस्तों मैथान, बेल पहाड़ी और तिलैया बांधों का निर्माण दामोदर की सहायक नदी बराकर पर दामोदर नदी घाटी परियोजना के प्रथम चरण में किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तमिलनाडु में सामान्य के महीने, तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से हैं? तो सही उत्तर है नवंबर, दिसंबर। दोस्तों अक्टूबर से दिसंबर माह के मध्य दक्षिण भारत में उत्तर पूर्व मानसून का मौसम रहता है, जो मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश, रायलसीमा, तमिलनाडु में सक्रिय रहता है और यही तमिलनाडु की मुख्य वर्षा वाली अवधि होती है। अगला प्रश्न है, तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजनाएं। देखिए तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजनाएं कहाँ पर अवस्थित हैं? तो आप जान लीजिए, सही उत्तर है उत्तराखंड में। दोस्तों तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजनाएं उत्तराखंड के चमोली जिले में अलकनंदा, अलकनंदा नदी पर स्थित हैं। दोस्तों अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, पर्यावरण से अभिप्राय क्या है आपका? देखिए पर्यावरण से क्या अभिप्राय है, इसमें कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। ए है कि भूमि, जल, वायु, पौधों और पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है। बी है कि उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे होती हैं। सी है कि भौतिक, जैविकी और सांस्कृतिक तत्वों की अंतरक्रियात्मक व्यवस्था जो अंतः संबंधित होते हैं। और डी है उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों पर्यावरण से अभिप्राय उपर्युक्त सभी से है, क्योंकि ये सारी चीज़ें पर्यावरण के अंतर्गत शामिल होती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती हुई मात्रा से वायुमंडल का तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड, तो दोस्तों क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड सौर विकिरण के अवरक्त अंश यानी इंफ्रारेड अंश को अवशोषित करती है, जिससे तापमान में वृद्धि होती है। तो पृथ्वी पर ऊर्जा जो है विद्युत चुंबकीय विकिरण के रूप में पहुंचती है, जिसको सौर ऊर्जा कहते हैं। पृथ्वी की ऊष्मा अवरक्त विकिरण के रूप में विकिरित होती है, जिसमें लगभग नब्बे प्रतिशत भाग को वायुमंडल में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड गैस अवशोषित कर लेती है, जिससे कि वायुमंडल का तापमान धीरे-धीरे बढ़ रहा है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तंत्र सही सुमेलित नहीं है? देखिए, ग्रीन हाउस गैस और उनके स्रोत दिए गए हैं। Carbon dioxide thermal power station सही है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ऑटोमोबाइल सही नहीं है, नाइट्रस ऑक्साइड जलमग्न धान के खेत सही है और सल्फर डाइऑक्साइड ईंट के भट्ठे ये भी सही है। दोस्तों, क्लोरोफ्लोरोकार्बन या जिसको हम शॉर्ट में सी एफ सी कहते हैं, ये ऑटोमोबाइल उद्योग से नहीं बल्कि क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन से बना मानव निर्मित गैसीय द्रवीय पदार्थ है जो रेफ्रिजरेटर और वातानुकूलित यंत्रों में शीतकारक रूप में प्रयोग होता है और ओजोन परत के क्षरण में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो ऑप्शन बी आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न दोस्तों करेंट अफेयर से है। जनवरी 2021 को केंद्र सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती को मनाने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है? तो सही उत्तर है दोस्तों प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में। देखिए इसमें क्या है, ये जो उच्च स्तरीय समिति है इसमें केंद्रीय वित्त, केंद्रीय मंत्री, प्रतिष्ठित नागरिक, इतिहासकार, लेखक, विशेषज्ञ, ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस के पारिवारिक सदस्य और आज़ाद हिंद फौज से जुड़े प्रतिष्ठित लोग शामिल हैं। और केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन को प्रतिवर्ष 23 जनवरी को पराक्रम दिवस, दोस्तों पराक्रम दिवस अब 23 जनवरी को मनाए जाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों लोकसभा का कार्यकाल। देखिए ये पूछा गया है कि लोकसभा का कार्यकाल, तो ऑप्शन देख लेते हैं, किसी परिस्थिति में नहीं बढ़ाया जा सकता, एक बार में छः महीने के लिए बढ़ाया जा सकता है, आपातकाल की घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है और आपातकाल की घोषणा के दौरान एक बार में दो वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। तो सही उत्तर है दोस्तों लोकसभा का कार्यकाल आपातकाल की उद्घोषणा के प्रवर्तन में रहने के दौरान एक वर्ष में एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। फिर भी आपात उद्घोषणा के प्रवर्तन में न रह जाने की स्थिति में उसका विस्तार किसी भी दशा में छः माह की अवधि से अधिक नहीं होगा। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस किस समिति या आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी? ऑप्शन है आपके बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, जी वी के राव समिति या सरकारिया समिति। तो सही उत्तर है दोस्तों देखिए अशोक मेहता समिति, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अशोक मेहता समिति ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी और दोस्तों 1977 में पंचायती राज व्यवस्था पर सुझाव देने के लिए अशोक मेहता समिति का गठन हुआ था। इसने 1978 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसके पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली के आधार पर द्विस्तरीय प्रणाली की सिफारिश की गई थी।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे एक दबाव समूह या प्रेशर ग्रुप माना जा सकता है? ऑप्शन है लोकसभा के सदस्य, पंचायत के सदस्य, मंत्रिमंडल के सदस्य या मजदूर संघ के सदस्य। तो उत्तर है ऑप्शन डी, मजदूर संघ के सदस्य को दबाव समूह माना जा सकता है, क्योंकि ये जो है मजदूरों के हितों या अपने वर्ग के हितों के लिए सरकार की नीतियों और उन पर दबाव डालते हैं। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है? तो उत्तर है दोस्तों अनुच्छेद 317। अनुच्छेद 317 क्या कहता है? इसमें यह कहा गया है कि लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को केवल कदाचार के आधार पर राष्ट्रपति के ऐसे आदेश से उसके पद से हटाया जाएगा जो उच्चतम न्यायालय को राष्ट्रपति द्वारा निर्देश किए जाने पर उस उच्च न्यायालय द्वारा अनुच्छेद 145 के अधीन इस प्रयोजन के लिए निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार की गई जांच के पश्चात इस संबंध में दिए गए प्रतिवेदन के आधार पर जारी किया गया हो। तो दोस्तों लोक सेवा आयोग के सदस्य को अनुच्छेद 317 में जो है इसके अंतर्गत हटाया जा सकता है। अगला प्रश्न है, भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण मृग सहित चक्र के द्वारा हुआ है? तो सही उत्तर है दोस्तों ये प्रथम उपदेश से संबंधित है और बुद्ध के जीवन का प्रथम उपदेश का चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है। और आप जानते हैं बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में मृगदाव यानी हरिण वन में दिया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने 1826 के जूरी अधिनियम का विरोध किया था? ऑप्शन है ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन राय, महादेव गोविंद रानाडे या राजनारायण बसु। तो सही उत्तर है दोस्तों 1826 में ज्यूरी एक्ट पारित किया गया था, जिसके अंतर्गत न्यायालयों में धार्मिक आधार पर भेदभाव की शुरुआत हुई थी। और इसमें क्या है, राजा राम मोहन राय ने इसे जोरदार तरीके से इसका विरोध किया था और इस भेदभाव को जो है समाप्त करने की बात कही थी। तो सही उत्तर है 1826 के जूरी अधिनियम का विरोध राजा राम मोहन राय ने किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि ब्रिटिश शासन की सबसे अधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि भारत का एकीकरण था? तो आपको बताना है ये कथन किसका है। सही उत्तर है के एम पणिक्कर। दोस्तों ब्रिटिश राज में भारत के एकीकरण पर के एम पणिक्कर ने कहा था कि ब्रिटिश शासन की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि भारत का एकीकरण था। अगला प्रश्न है दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका में रहने की अवधि में महात्मा गांधी ने निम्न में से जिस पत्रिका का प्रकाशन किया था उसका क्या नाम है? तो सही उत्तर है इंडियन ओपिनियन। दोस्तों देखिए, दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने इंडियन ओपिनियन नामक अखबार निकाला था। ये गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होता था और वर्ष 1904 में डरबन में फिनिक्स फार्म की स्थापना भी गांधी जी के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 के मध्य बिहार में प्रथम राज्य पक्षी महोत्सव कलरव का आयोजन किस अभ्यारण्य में किया गया था? तो ये नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में कलरव, जो कि बिहार राज्य का प्रथम राज्य पक्षी महोत्सव था, इसका आयोजन किया गया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई थी? ऑप्शन है 1970, 1975, 1990 या बानवे। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी उन्नीस सौ बानवे में। दोस्तों किसान बही योजना उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ बानवे में लागू की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि इस योजना के अंतर्गत कृषकों को वर्ष के किसी भी मौसम में उनके द्वारा किसी फसल की खेती करने पर दो प्रतिशत की एक समान दर से बीमा किस्त का भुगतान करना होगा। और दूसरा है कि यह योजना चक्रवात और गैर मौसमी वर्षा से होने वाले कटाई उपरांत घाटे को बीमाकृत करती है। तो सही उत्तर है दोस्तों यहाँ पर देखिए कि आ, जो ऑप्शंस हैं आपके, इन दोनों में से उत्तर का चयन करना है। तो सही उत्तर है केवल ऑप्शन दो सही है, क्योंकि ये योजना चक्रवात और गैर मौसमी वर्षा से होने वाले कटाई उपरांत घाटे को बीमाकृत करती है। और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 13 जनवरी 2016 को लॉन्च की गई थी और इस योजना के माध्यम से सरकार कम प्रीमियम दरों पर सभी किसानों को सभी प्रकार के सामान्य और वाणिज्यिक फसलों पर बीमा प्रदान करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विजन 2020 फॉर इंडिया दस्तावेज किससे संबंधित है? ऑप्शन है आपके कृषि विकास, औद्योगिक विकास, विकसित राष्ट्र या गरीबी उन्मूलन। तो सही उत्तर है विकसित राष्ट्र से। विजन 2020 फॉर इंडिया तत्कालीन भारतीय राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा प्रस्तावित दस्तावेज है, जो भारत को 2020 तक विकसित राष्ट्र बनाने से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी की स्थापना किस राज्य में की जा रही है? राजस्थान, कर्नाटक, मध्य प्रदेश या गुजरात? तो सही उत्तर है गुजरात में। दोस्तों भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी की स्थापना गुजरात में की जा रही है। इस वीडियो का आखिरी प्रश्न यानी तीसवां प्रश्न, निर्माणाधीन त्रिपुरा बांग्लादेश मैत्री सेतु किस नदी पर स्थित है? तो इसमें ऑप्शन बताने की आवश्यकता नहीं है, आप जानते हैं फेनी नदी पर भारत और बांग्लादेश के मध्य मैत्री सेतु का निर्माण किया गया है। और दोस्तों त्रिपुरा बांग्लादेश मैत्री सेतु के निर्माण कार्य जो है ये फेनी नदी पर किया गया है और इस सेतु को फेनी सेतु भी कहा जाता है। और ये पुल दक्षिणी त्रिपुरा के सबरूम से बांग्लादेश में स्थित रामगढ़ को जोड़ेगा। तो सही उत्तर है भारत बांग्लादेश मैत्री सेतु ये फेनी नदी पर निर्मित किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें आपने असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के लिए सभी अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य सामान्य अध्ययन यानी GS का प्रैक्टिस सेट सॉल्व किया। इसमें हमने परीक्षा पैटर्न के अनुरूप कुल तीस प्रश्नों को सॉल्व किया है। ये प्रैक्टिस सेट असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के साथ साथ गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज प्रोफेसर और इसके अलावा नेट जेआरएफ राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।
नमस्कार।